नहीं निकलने वाली है जिसिका सिर्सक है भारत के नए नभेले बती और बुथे, सब हमारे नहीं जो जिन लोगों की साधियां होती है, नई शाधियां, तो हमारा घर थोड़ा बाराभन की जनपन में थोड़ा आउट में पड़ता है गाउं के बाहर, तो वो लोग मोटर जाते हैं और शाम को जाम लगा कर ते उसके बाद जाते हैं इस परिस्थितियां हो जाते हैं तो मंदर भी सही रहे कि नहीं है तो यह उसका तुपतान नहीं पाए लेकिन मैं सुनाता हूं कि हर घर घर की हैं बात सुनो मैं बात वहीं तो हुराता हूं कुछ नए नवेले पतियों संग बुठों की कथा सुनाता है क्या बात वहीं हो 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 हुआ है इदम जम को सदा भुला देती अलमस्त मगन हो कर जीते चखना कोई हो या ना हो हम नमक चात कर हैं पीते पत्ली के हाथों पिठते हैं पत्ली के हाथों पिठते हैं पिठते पिठते सो जाता हूं कुछी वहे न बेले पतियों से बुठों की कथा सिनाता हूं कि रोटी तें ही में ही होती फादन पेलन पढ़ जाते हैं मैडम जी जब ठक जाती हैं तो दोनों पर दबाते हैं ब्यूटी पार्लर जब जाती है बच्चों को दूद पिलाता हूँ कुछ नए नवेले पतियों से बुठों की कथा चिनाता हूँ हो जब तुम प्यारी दुलारी दिखाती परस मेरी खादी हो जाती क्या बाबा राम सिया राम सिया राम जे राम लुटकर मैं सक्रा होता हूँ बिनुबल का बक्रा होता हूँ कि पाती नहीं ठाती जो तिजोरी वाली प्राण प्यारी गल पाती पल पल चैन नहीं पाती है पाती नहीं ठाती जो तिजोरी वाली प्राण प्यारी कल पाती पल पल चैन नहीं पाती है और चाभी सिरहाने से उठाने को है बेकरारे कमरे में प्यार के बहाने आती जाती पैर जो दबाती मेरी आँख लग जाती फिर लगे हाथ हाथ दोनों साथ कर जाती है जानता हूँ फिर भी मैं मौन रहता हूँ क्योंकि मेरी लंबी उम्र हे तु करवा मनाती क्या बात हूँ अल्ला ये आदा हूँ क्या बात हूँ अल्ला लेकर भग गई ती जोरी खाली कर गई ती जोरी कुछ मही क्यात बहुत भाँ मौन वह द दन्दन जाय हिंद भारत मौन शाइज वाउट झाल